सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज सुबह सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। आज सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों और सभी भाई बहनों को ऑल इंडिया परिवार की तरफ से दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। आगे चलते हैं बहनों, आज आपको कई जानकारियां देते हैं, खास तौर पर अवकाश की सूचना के संबंध में और साथ ही साथ मानदेय के विषय में भी चर्चा करते हैं। एक वजह से कई बहनें हैं जिनके वहां पर मानदेय कल नहीं पहुंचा, उनमें से कुछ बहनें हैं कुछ जिलों में मानदेय पहुंच भी गया। इन सब चीज़ों के कारणों पर भी हम चर्चा करेंगे। कुछ बहनें जो आज दिवाली मना पाएंगी, कुछ बहनें हैं जो दिवाली नहीं मना पाएंगी, उन सभी कारणों पर आज हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले आपको अवकाश के बारे में अवगत कराना चाहेंगे। रागिनी बहन है, कन्नौज जिले से आती हैं और उत्तर प्रदेश के कन्नौज जिले से उन्होंने एक मैसेज फॉरवर्ड करके भेजा है जिसमें लिखा है, समस्त आंगनबाड़ी कार्यकर्ती को सूचित किया जाता है कि दिनांक 11/11/2023 से 13/11/2023 तक दीपावली का अवकाश रहेगा। वह दिनांक 14/11/2023 को पुनः केंद्र संचालन किया जाएगा। वह पुनः दिनांक 15/11/23 को अवकाश रहेगा। जिला कार्यक्रम अधिकारी कन्नौज। बहन ने लिखा, भैया जी नमस्ते, मैं आंगनबाड़ी रागिनी देवी कन्नौज से हूँ, मेरे यहाँ आज ये सूचना आई है। तो आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश के कन्नौज जनपद में बहनों को विभाग ने मैसेज स्वरूप अवगत कराया है कि कल 11 तारीख थी, कल छुट्टी थी, आज 12 तारीख तो संडे है, कोई बात ही नहीं। फिर 13 तारीख को बस जो है कल समझ लीजिएगा छुट्टी रहेगी 13 तारीख को। उसके बाद 14 को कहा जा रहा है कि आंगनबाड़ी सेंटर का संचालन किया जाएगा, यानी केंद्र खोला जाएगा। कि कौन तारीख को? 14 तारीख को। और फिर 15 तारीख आप देख रहे हैं तो 15 तारीख को फिर से अवकाश रहेगा। अब शायद 14 तारीख को मैंने बताया था या कल दिखाया भी होगा, शायद आपका कोई गतिविधि कार्यक्रम लगा हो, हो सकता है ऐसा। और 15 तारीख को फिर से छुट्टी है, इस बात का भी ध्यान रखें। तो कल 13 तारीख को अवकाश है, फिर 14 को सेंटर खुलेगा और फिर 15 को फिर से जो है छुट्टी है, सेंटर बंद रहेगा। तो ये कन्नौज जनपद में बोला गया। आप सब बहनें भी अपने विभागीय अधिकारियों से ग्रुपों में मैसेज स्वरूप पूछ सकती हैं दिवाली का कितने दिन का अवकाश है। और रही बात अगर शिक्षा विभाग में, तो शिक्षा विभाग में 14 तारीख को भी जो है वहां पर स्कूल बंद रहेंगे, क्योंकि उनकी छुट्टी को लेकर के लेटर पहले ही आ चुका। ऑल इंडिया चैनल पर मैंने दिखाया भी है कि 14 तारीख की छुट्टी के बारे में भी वहां पर लिखा गया। बाकी 15 को छुट्टियां हैं सब जगह, तो ऐसे जो है काफी दिन की छुट्टी इस बार मिली है। वहीं देखो बीनू, बीनू दुबे हैं मिर्जापुर से, उन्होंने अपने वहां से मानदेय के विषय में मैसेज भेजा है। 4500 रुपया दरअसल उनके खाते में आ गया।
बैंक ऑफ इंडिया में इनका अकाउंट था, आराम से आ गया। कल 11 तारीख को काफी जगह पैसे नहीं पहुंचे। क्यों? क्योंकि यहां पर सेकेंड सैटरडे का जो है कारण एक देखने को मिला कि जो है वहां पर पैसे नहीं लग पाए। ऐसे में बहनों ने बताया भी है कि सेकेंड सैटरडे था कल और जो है इस वजह से वहां पर बैंक बंद था, पैसे नहीं लगे। कई बैंक ऐसी हैं जो सेकेंड सैटरडे पर बंद रहती हैं, तो उन जगह बहनों का पैसा बताया गया कि क्लियर नहीं हुआ। बाकी कुछ बहनें ऐसी भी हैं जिनके वहां पैसे तो क्लियर हो गए, लेकिन उनका कहना है अब निकालेंगे कैसे, क्योंकि कल देर में क्लियर हुए तो वो कह-, कहती हैं आज तो छुट्टी संडे की, कल, कल तो फिर दिवाली की छुट्टी, तो अब तो छुट्टियां शुरू, अब कैसे निकालेंगी। तो अब दिवाली उन सब बहनों की फीकी जाएगी। अब उनके घर में बच्चे भी रोएंगे पटाखों के लिए, सब चीजों के लिए। और आप सबने देखा भी है, हमारे पास ऐसे मैसेज आए हैं और पहले से आ रहे हैं, और मैं विभाग से इसीलिए बार-बार कहता आ रहा था कि विभाग समय से पैसों को लगाए ताकि समय पर वो चीजें खातों में पहुंचे और उनको वो टाइम से निकाल पाएं। लेकिन यहां पर लापरवाही जरूर कही जाएगी, क्योंकि लेट पैसा लगाया गया और ऐसे टाइम पर लगाया गया कि जो है वहां पर बहनों के काम अब दिवाली में नहीं आ सका। और हमारी सरकार जो है महोत्सव मनाने की तैयारी में है, वहीं बेचारे ये गरीब लाचार बहनों को घर में दिवाली मनाने के लिए मानदेय देना सुनिश्चित सरकार नहीं कर पाई। अरे पहले अपने देश की जो जनता है, अपने प्रदेश की जो जनता है, पहले उनके घरों में खुशियां लाइए, पहले उनके घरों में दीपक जलाने का प्रावधान करिए, पहले उनकी मेहनत का उनको पैसा पहुंचा दीजिए, उसके बाद के कार्यक्रम करिए। मैं ये नहीं कहता वो कार्यक्रम करना गलत है, वो कार्यक्रम भी आप करिए, लेकिन कम से कम इनका भी तो ख्याल रखिए। ये भी आपकी प्राथमिकता है कि आपके प्रदेश में जो जनता है, जो लोग हैं, वो भी खुशियों से इस त्योहार को मनाएं, तभी तो दिवाली हम लोग सब लोग अच्छे से मनाएंगे और गौरव महसूस करेंगे अपने दिवाली पर्व को लेकर के। लेकिन हमारे ही लोग, बहुत सी ऐसी बहनें बेचारी जिनके घरों में दीपक जलाने के लिए जो है इंतजाम नहीं हो पाया और हमारी सरकार जो है दीपोत्सव की तैयारी कर रही। अब ऐसे में बस यही चीज एक बुरी लगती है, बाकी जो किया जा रहा है वो अपने स्तर से सरकार करे, लेकिन विभाग को सोचना चाहिए था, सरकार को सोचना चाहिए था कि पहले से निर्देश दे देते सभी विभागों को कि कोई भी विभाग मानदेय में देरी नहीं करेगा, अन्यथा उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। तो मानदेय समय से मिलना चाहिए था, लेकिन यहां पर ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला, मानदेय नहीं आया। सरकार ने कह दिया हार्ट कुक्ड का लाभ बच्चे नवरात्रि में चखेंगे, नवरात्रि जाने कब निकल गई, दिवाली निकलने वाली है, बच्चों को वो नसीब नहीं है। तो मुख्यमंत्री जी जो कहते हैं उसको विभाग पूरा नहीं कर पा रहा है। निधि सिंह जी हैं लखनऊ से, उन्होंने कहा पैंतालीस सौ रुपया मानदेय आ गया है, तीन दिन पहले पंद्रह सौ आए थे। तो खैर कई बहनों का आ गया, जिनके पास एटीएम है वो निकाल पाएंगी, जिनके पास एटीएम नहीं है तो उनकी दिवाली फीकी गई। अनुसुईया है हमीरपुर से आती हैं, उन्होंने लिखा है दिवाली में जो है ये हमारा, उन्होंने कहा भैया जी हैप्पी छोटी दिवाली। साथ ही उन्होंने कहा पैंतालीस सौ रुपया नहीं आए हैं और ना ही यहाँ कभी कोई गतिविधि का पैसा आता है, जबकि हम लोग हर महीने गतिविधियां करते हैं। 2019 से अभी एक बार पैसा आया था चार हजार रुपये, तब से अभी तक कोई पैसा नहीं आया है। और जबकि हम लोग लगातार बिल बाउचर दे रहे हैं, गतिविधियां भी कर रहे हैं, विभाग हमारी और कोई ध्यान नहीं देता। अपने पैसे हर चीज में लगाते रहो और देखिए किस तरह से बहनों को समस्याएं हैं। तो मानसिक शोषण अलग से है, पर्व आए कोई त्यौहार आए मनाने के लिए उन उन पर भी पैसा नहीं, तो फिर ये काम करना काफ़ी दुखदाई लगता है इस विभाग के लिए कि बहनें अपनी पूरी ज़िंदगी इस विभाग को दे रही हैं और इस विभाग के उच्चाधिकारी जो खुद खुद तो अच्छी खासी सैलरी पाते हैं, उनको तो दिक्कत नहीं है त्योहारों को मनाने के लिए, पैसों को लेकर, आर्थिक परेशानियों को लेकर। वहीं इनके ही विभाग की जो मेहनत कश बहनें हैं, एक हिस्सा है इनके परिवार का निचले पायदान पर, उनकी जो है वहां पर आर्थिक स्थितियां खराब है और उनको मानदेय समय से मिलना अति आवश्यक है। लोग कयास लगा करके बैठे रहते हैं त्योहारों में, लेकिन फिर भी उनकी एक न सुनी गई, मानदेय समय से विभाग नहीं भेज सका। भेजा भी गया तो कल वो भी कुछ का पहुंचा, कुछ का अभी भी सक्सेस नहीं हुआ। अब ये जो देरी हुई है, अगर यही पहले कर लिया गया होता तो उनको दिवाली से पहले वो पैसे मिल जाते, इंतजाम कर लेती। अब दिवाली आज है, बैंक आज बंद है, पैसा कल किसी का आया भी है तो निकालने की दिक्कत, और किसी का तो पहुंचा ही नहीं, सक्सेस ही नहीं हुआ, और जो हजार रिचार्ज के लगे थे पहले वो भी फेल्ड हो गए। तो ये स्थितियां काफी दिक्कत भरी हैं उत्तर प्रदेश के लिए। इन इन व्यवस्थाओं में, इन लापरवाहियों में और इस तरह से होने वाले कामों में सुधार की अति आवश्यकता है। अनीता जी हैं मुरादाबाद से, उन्होंने कहा है मुरादाबाद से भैया जी हमारे यहाँ पैंतालीस सौ रुपया मानदेय सुबह आठ बजे आ गया है, आपने सुबह सात बजे का वीडियो में बताया था, तो सुबह सात बजे कल मैंने बताया था, उसके बाद उन्होंने कहा आठ बजे उनके वहां पर मानदेय बाद में आ गया। अब आप सोचो निकाल पाई होंगी तो ठीक, अगर बैंक उनके वहां खुली रही होंगी, अगर सेकेंड सैटरडे की वजह से बैंक बंद रही तो समझ लो उनका भी किसी काम का नहीं। मुन्नी जी शाहजहांपुर से, उन्होंने कहा भैया जी यहाँ पर पैंतालीस सौ रुपया आ गए हैं पर हमारे यहाँ जो है नहीं आए। उन्होंने कहा दोपहर की आपकी न्यूज़ सुनी है, आपने बताया कि पैंतालीस सौ आ गए। बिल्कुल, हम गलत क्यों बताएंगे, पैसे आए हैं। मैंने ये भी कहा है बहुत से जनपदों में आए, जिन जिन के आए हैं मैंने उनके दिखाए हैं। आप लोग अपना अपना चेक कर सकती हैं उन्हीं के आधार पर, अगर आया है तो अच्छी बात, अगर नहीं आया तो आपके विभाग की अधिकारियों को सोचना चाहिए वहां पर। और जो है कई जो कारण रहे हैं, बैंक का ट्रांजैक्शन का एक कारण रहा कि कौन सी बैंक है क्या है, इसलिए नहीं पहुंच पाया, तो अगले बिजनेस डे में जो है वो पहुंचेगा। बाकी अभी छुट्टियां चलेंगी तो अभी तो काफ़ी दिक्कत भरा ये काम रहेगा। साथ ही संजीत लखीमपुर खीरी से हैं, अभी इनका भी नहीं पहुंचा। पैंतालीस सौ रुपया आप देख रहे हैं, इनका भी ये पेंडिंग में लगा हुआ है और हजार रुपया वो तो फील्ड दिखा रहा है, सब क्या जैसे दिख रहा। वहीं दूसरी तरफ चलते हैं, आलोक जी हैं बिहार से। आपको बिहार के बारे में भी बता दें, हिंदुस्तान में एक ये आर्टिकल प्रकाशित हुआ है 11 तारीख को कि राजद कार्यालय पर प्रदर्शन करने वाली सेविकाओं पर केस कर दिए गए और सेविकाओं के साथ ही साथ 30-40 पुरुष हैं उनके ऊपर भी केस दर्ज कर दिए गए। यानी आंगनबाड़ी बहनें तो 2000 लगभग महिलाओं पर तो केस हुए ही हैं, साथ ही 30-40 पुरुषों पर भी हो गए। लगता है आंगनबाड़ी बहनों के जो घरवाले वहां पर मौजूद थे, पति या बेटे या जो भी हो गए हो, शायद उन लोगों को भी जो है नहीं बख्शा गया, उन लोगों पर भी केस दर्ज हुए। लिखा गया, कोतवाली थाना इलाके के वीरचंद पटेल पथ पर स्थित राजद कार्यालय के समक्ष गुरुवार को प्रदर्शन करने के साथ ही सड़क जाम करने के आरोप में आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं के विरुद्ध कोतवाली थाना में केस दर्ज कराया गया। ड्यूटी में तैनात मजिस्ट्रेट ने 2000 महिलाएं और 30 से 40 पुरुषों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई। पुलिस मामले की जांच कर रही है। दरअसल संयुक्त मोर्चा के बैनर तले आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं का पटना में आंदोलन चल रहा था। इसके तहत सैकड़ों की संख्या में सेविका सहायिका गुरुवार को सुबह राजद कार्यालय के समक्ष प्रदर्शन करने पहुंचे और साथ ही वीरचंद पटेल पथ को जाम कर दिया। इसको लेकर वहां तैनात दंडाधिकारी प्रकाश कुमार ने प्रदर्शन करने वाली महिलाओं के विरुद्ध केस दर्ज कराया है। मजिस्ट्रेट ने आवेदन में कहा है कि 1500 से 2000 महिलाओं ने बिना सक्षम प्राधिकार और बिना अनुमति के नाजायज जो है मजमा बना करके जुलूस निकालने के साथ ही प्रदर्शन किया। यानी इनका कहने का मतलब ये है कि जिन बहनों ने वहां प्रदर्शन यूनियन ने किया है, बहनों ने किया है, तो उन लोगों ने जिम्मेदारी स्वरूप नहीं किया, उन, उन लोगों ने जो है वो एक तरह से अनुमति नहीं ली इस प्रदर्शन को करने के लिए। देखो मैं आपको बता दूं, कहीं पर भी कोई बड़ा प्रोग्राम अगर होना होता है जहां पर ज्यादा भीड़ होनी है, इस तरह के जैसे जुलूस प्रदर्शन, इन सब में परमिशन भी लेनी होती है। अब उनका कहना है कि प्रदर्शन के लिए जो है वहां पर इस जुलूस के लिए, इन सब चीजों के लिए अनुमति परमिशन नहीं मांगी गई और इस तरह से नाजायज जो है एक मजमा बना करके जुलूस निकाल दिया गया। तो ये एक हवाला दिया गया। अब इसका जो जवाब है वो यूनियन ही दे पाएगा कि उन्होंने परमिशन ली कि नहीं ली। उन्होंने सड़क जाम कर दिया जिससे यातायात बाधित रहा। वहां मौजूद अधिकारी और जो प्रदर्शनकारी ये सब यहाँ पर लिखे गए कि वहां पर अधिकारियों की तरफ से माइक के द्वारा धरना समाप्त करने की अपील भी की गई, लेकिन प्रदर्शनकारियों ने जो है वहां पर समाप्त नहीं किया। इससे जो है वहां विधि व्यवस्था उत्पन्न जो है की समस्या उत्पन्न हो गई। राजद कार्यालय से हटने के बाद प्रदर्शनकारी अदालतगंज रोड में जाकर उसे जाम कर दिया। इसमें महिलाओं के साथ साथ पुरुष भी शामिल थे। सबकी वीडियोग्राफी कराई गई है जिसके जरिए उनकी पहचान की जा सकती है। तो धरने का वहां पर जो भी हो रहा था उसका वीडियोग्राफी बोला गया पुलिस प्रशासन से की करा ली गई है और उसमें जो है अब सबकी पहचान की जा रही उन्हीं से और सबके ऊपर केस दर्ज हो रहे हैं। तो ये रहा है आज का आ, हमारा वो कह सकते हैं कि जमाना जिसमें सपने देखे जाते हैं राम राज्य के, लेकिन यहाँ पर अपनी आवाज़ उठाने के लिए नारी शक्ति को किस तरह से दबाया जा रहा है, किस तरीके से उनकी समस्याओं का निराकरण जो है करने की बजाय उनके ऊपर प्राथमिकी दर्ज करा दी जा रही है ताकि ये प्रदर्शन करने के लिए सड़कों पर कभी आए ही ना और सत्ताधारी अपने मन से चुनाव में आकर के उनके गांव में जो मन में आए वो लॉलीपॉप दें और फिर चले जाएं, यानी वो कहें जो भी जुमला जो भी करें कहें वो सब ठीक, लेकिन कार्यकर्ता उन्हीं चीज़ों को लेकर के कभी मैदान में ना आए, कभी उनसे मांगने ना आए अपने अधिकारों को या उन्होंने जो कहा है उन चीज़ों को लागू कराने के लिए। तो ये एक कड़वा सत्य बन गया है आज के समाज का। सावित्री पांडे जी हैं गोंडा से, उन्होंने पैंतालीस सौ रुपया उनके वहां आया है, मैसेज स्वरूप अवगत कराया, बाकी रिचार्ज का पैसा नहीं आया है और साथ ही तीन हजार वाला भी नहीं आया, ये सब बताया। राजेश ने लखीमपुर खीरी से, उनके वहां पर भी पैसा पेंडिंग में ही पैंतालीस सौ पड़ा है, अभी नहीं आया। धनदेवी एटा से हैं, उन्होंने भी कहा है कि भैया जी ग्यारह तारीख को पैंतालीस सौ रुपया मानदेय आ गया और नौ तारीख को पंद्रह सौ आया था। पुष्पा है बुलंदशहर से, उन्होंने कहा पैंतालीस सौ रुपया भैया जी अकाउंट में सक्सेस हो गए हैं, लेकिन निकालें कैसे, क्योंकि बैंक बंद है, क्योंकि मंथ का सेकेंड सैटरडे है और सेकेंड सैटरडे और फोर्थ सैटरडे को बैंक बंद रहते हैं, दिवाली फीकी रह जाएगी। तो आप देख सकते हैं इस तरह से पुष्पा बहन बुलंदशहर से, उनके वहां पर उन्होंने कहा भी है कि सेकेंड सैटरडे था जिस वजह से अब कल पैसा निकाल नहीं पाए, बैंक बंद थी और फोर्थ को भी बंद रहती है। तो यहाँ पर बहुत सी बहनों का ये भी एक कारण बन गया कल का कि सेकेंड सैटरडे में बैंक बंद रही, किसी का आया भी है तो वो निकाल नहीं पाया और किसी का पहुंचा ही नहीं, सक्सेस नहीं हुआ। साथ ही आगे ये सरला सिंह है हरदोई से, उन्होंने कहा है, एक दुखद समाचार भेजा है, भैया जी नमस्ते, आज सुबह बहन सुनीता सिंह पति सतीश सिंह का अचानक तबीयत खराब होने के कारण आज सुबह स्वर्गवास हो गया। भगवान उनकी आत्मा को शांति प्रदान करें, परिवार को दुख सहने की शक्ति प्रदान करें। सतीश सिंह कछौना हरदोई। तो बड़े ही दुख की एक ये बात है। आप सब भाई बहनों से कहना चाहेंगे अपनी सुनीता सिंह बहन के लिए आ, कमेंट बॉक्स में ओम शांति जरूर लिखना। आ, उन उनके परिवार को ईश्वर दुख सुख जो है दुख सहन करने की शक्ति प्रदान करें। साथ ही साथ आज दिवाली उनके परिवार की फीकी रह गई। साथ ही साथ यहाँ पर सुधा जी हैं सिद्धार्थनगर से और उन्होंने अपने वहाँ पर एक ये फोटो भेजी है। साथ ही रीना यादव लखनऊ से हैं, कुपोषित जो बच्चे हैं कुपोषित, उनके वहाँ पर जाकर के उन्होंने दीप उनको भेंट में दिए हैं। साथ ही साथ आज के इस वीडियो को यहीं रखते हैं। धन्यवाद।